क्या आपको पता है शहत बनाने वाली मदुमक्की डंक मानने के बाद मर जाती है क्योंकि जब वो डंक मारती है उनका काटेदार हिस्सा तो अचा में फच जाता है मदुमक्की का यह डंक शरीर से जुड़ा होता है डंक को निकालने के चकर में मदुमक्की के शरीर से पिछला हिस्सा भी निकल जाता है और उनको यह हिस्सा उनके पेट और पाचक कंत्र से जुड़ा होता है इसलिए मदुमक्की तुरंट कुछ दिन बात मर जाती है जब हम अपने नाखून और बालों को काटते हैं हमें कोई दर्द महसुस नियुक्त क्योंकि बाल और नाखून नुत्तों कशिशों से बने होते हैं अगर नाखून और बालों को जड़ से खीचते तो हमें बहुत दर्द महसुस होता है क्योंकि उन्हें जड़ और जीवें